गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, तुडे, डे, फ्राइडे, डेट, 18 दिसंबर 2020, क्लास 4th, चैप्टर नंबर 43, पेज नंबर 49, चापके चैप्टर का क्या नहीं है, हाओ वी मेजर इट, हम कैसे मापते हैं, In our daily life, we measure a number of things, हमारी रूज की जिंदगी में, हम बहुत सरी चीज़े मापते हैं, there are various units of measurement, मापने के लिए बहुत सरी units होती हैं, write the serial number of respective unit against the thing, यहाँ पे आपको चीज़े दे रखी हैं, उसके सामने उनकी units लिखनी हैं, उनकी units का जो first alphabet है, देखो, a से लेके ओ, तो कि यहाँ पे alphabets दियो हैं, उनके सामने units दे रखी हैं, क्लोथ की क्या unit है, इनमें से आपको बताना है, और उसके सामने उसका alphabet लिखना है, सबसे पहले देखी क्लोथ, क्लोथ क्या होता है, कपड़ा, कपड़े को मापने के लिए, हम कैसे मापते हैं कपड़े को, मिटर्स में मापते हैं, जब हम क्लोथ लेने जाते हैं, कपड़ा लेने जाते हैं तो हम क्या बोलते हैं इतने मिटर कपड़ा दे दो तो इसको किस में मापते हैं मिटर में देखो ओ लिखा हुआ है तो आप इस बॉक्स में लिख लीजिए नेक्स देखी गोल्ड, गोल्ड क्या होता है सोना, सोने को मापते हैं कैसे मापते, ग्राम्स में, इतने ग्राम्स होना, जब लेने जाते हैं इतने ग्राम की लेनी है, यह इतने ग्राम की बनती है, तो किस में होती है, ग्राम में होती है, एच पे देखे ग्राम लिखा हुआ ह वोल्टेज कैसे मापते हैं एमफियर्ज में देखिए एमपी लिखो है एमपीयर्ज आप यहाँ पर एमफियर्ज कर लीजिए नेक्स्ट है टमप्रेचर टमप्रेचर क्यों होता है तापमान तापमन कैसे मापते हैं जी, celsius, तात्मन कैसे मापते हैं, temperature कैसे मापते हैं, celsius में मापते हैं, next देखें, crunt, crunt किस में मापते हैं, crunt हम मापते हैं, volt में, volts में crunt माप, कितने, कैसे माप पा जाते हैं, कौन सी unit होती है, crunt की, volt, next देखें, milk, जब हमने milk लेना होता है, तो हम क्या बोलते हैं, हमें इत distance covered by a car, मतलब car द्वारा जो हम तै करते हैं दूरी, car द्वारा तै की गई दूरी, तो उसको distance को cover करने के लिए हम क्या करते हैं, L, L पे देखी क्या है, किलोमेटर, किलोमेटर में मापते हैं, जब हमने रस्ता cover करना हो, हमने इतना रस्ता cover कर लिया, हम मतलब इतने किलोमेटर में रस्ता पार कर लिया है, तो हम किस में मापते हैं, किलोमेटर में, देखिए, 8 नमबर पे क्या है, vegetables, vegetables हम कैसे लिखते हैं, आदा किलो, 1 kg, 2 kg, केजी में लेते हैं, तो D पे देखी किलो ग्राम्स, तो यहां पे आपके आल, D लिख लिए जीए, नेक्स देखिए, height of a person, height मापने के लिए किसी भी व्यक्ति की, height मापने के लिए हम क्या यूज करते हैं, height मापने के लिए हम centimeter, इतने centimeter किसकी height है, या फिर feet में, या फिर इतने feet है, यहां पे option centimeter का है, यह N, तो हम यहां पे N, पुट करेंगे, नेक्स टैन देखिए, sound, अवाज को कैसे मापते हैं, अवाज को हम decibels में मापते हैं, decibels, नेक्स देखिए, time, time मतलब होता है, वक्त, वक्त को कैसे, वक्त का कैसे पता चलता है, इतने घंटे होगे, हाज, इतने आर्ज हो चुके है, C पे देखिए, आर्ज, नेक्स देखिए, length of a, tennis court, tennis court की लंबाई कैसे मापते हैं, meters में, एक measuring tape आती है, देखो, यह तो कपडों को use करने के लिए होती है, एक और आती है, जिससे tennis court या और किसी की लंबाई, लेने के लिए, हम किसका use करते है, एक measuring tape आती है, उससे हम मापते है, तो, कितने कैसे माप पी जाती है, meters में, meters में मापते हैं उसको, a loaded truck, जो truck होता है, लदा हुआ truck होता है, जब उसमें समान भर देते है, तो जब भरने के बाद, उसको load हो जाता है, मतलब लद्दे देते हैं उसको, तो फिर उसको किस में मापते हैं, tones में, आई पे देखे लिखा हूँ है, उसका, जब truck में समान पूरा load हो जाता है, तो उसका weight करते हैं, तो वो tones में weight करते हैं, next देखिए cold drink, cold drink जो हम गर्मियों में पीते हैं, तो cold drink को कैसे मापते हैं, जे पे देखिए, जे पे क्या है, milliliters, आप कोई भी cold drink की bottle देतो, इतने ml की, उहाँ पे लिखा होता है, इतने ml की है, लिटर में है, यह milliliter में है, तो ऐसे लिखा होता है, बॉटल पे भी, memory of a CD, CD में कितनी space है, कितनी capacity है, वो कैसे मापते हैं, megabyte में, तो यह तो अपने computer में भी आई तिंक पड़ा होगा, megabyte, gigabyte, बहुत सारे होती हैं, यह कि इसमें मापते हैं, MB में, MB, megabyte, बच्चे इसको फिल करी अच्छे से, थांक यू, हव आईस दे,